नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे CTET 8 दिसंबर 2019 आंसर की। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका पूरा पेपर सोल्यूशन। जी हां, सारे पार्ट्स होंगे, पार्ट 1, 2, 3, 4। जी हां दोस्तों, जैसे कि आपको अलग अलग वीडियो में नहीं देखनी पड़ेगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपका बाल विकास व शिक्षा शास्त्र, जी हां दोस्तों CDP पर बात करेंगे। पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या आता है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं। तो दोस्तों देखिए, आपको हो सकता है कि भाई अलग अलग हो, तो देखिए इसमें दोस्तों हो जाएगा 2, 3 और 4। वही सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण, सतत एवं समग्र मूल्यांकन, निरंतर तुलनात्मक मूल्यांकन। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों क्या था आपका कि शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध करके। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों क्या आया था पेपर में कि एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका को बच्चे एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बच्चों को सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके। तो दोस्तों पहले 3 क्वेश्चन हो चुके हैं। चौथा प्रश्न क्या रहा, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा मीडिया एवं पास पड़ोस। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अगला पांचवा क्वेश्चन क्या रहा, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से घटित होता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा मध्य बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में। फिर दोस्तों छठा नंबर क्वेश्चन क्या आया था पेपर में कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। इसको हाईलाइट करिए दोस्तों, नहीं है बोला गया है, ठीक है ना, तो गलती यही बच्चे कर जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा विकास सार्वभौमिक है तथा सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रभावित नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों सातवां, व्यक्ति विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है। ठीक है ना, प्राथमिक कारण मतलब, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आनुवांशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया। तो दोस्तों पहले 7 क्वेश्चन हो चुके हैं। फिर आठवां क्वेश्चन क्या आया था पेपर में, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली, ये दोस्तों बताना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा। जी हाँ दोस्तों। फिर उसके बाद अगला प्रश्न हमारा 9 नंबर क्या आया था पेपर में कि निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों को ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों लेव वाइगोत्स्की। ठीक है दोस्तों। फिर 10वां प्रश्न हमारा क्या रहा कि भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका प्रारंभिक बाल्यावस्था। फिर दोस्तों 11वां क्वेश्चन क्या आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। फिर दोस्तों 12वां प्रश्न क्या है, कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्रायः लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, यह किसका उदाहरण है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा जेंडर पक्षपात।
13 नंबर क्वेश्चन क्या था पेपर में कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सी पियाजे की संरचना है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा स्कीमा। 14 नंबर क्वेश्चन, जिगसा पहेली को करते समय 5 वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वायगोत्स्की किस तरह संबोधित करते हैं? तो दोस्तों इसको बोलते हैं हम लोग व्यक्तिगत वार्ता। ठीक है दोस्तों, 15 नंबर क्वेश्चन क्या है, बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा पाठ्य ढांचा। ठीक है ना। फिर 16 नंबर दोस्तों हमारा प्रश्न क्या रहा, निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका परिकल्पित। ठीक है ना, परिकल्पित निगमनात्मक तर्क साध्यात्मक विचार। ठीक दोस्तों, फिर हमारा 17वां क्वेश्चन क्या था पेपर में, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कि संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना। फिर दोस्तों हमारा 18वां क्वेश्चन पेपर में क्या आया था कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है? तो दोस्तों देखिए, बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का एक समूह है। फिर दोस्तों 19 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या रहा कि रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है, इनमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं, रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा अभिसारी विचारक। तो दोस्तों एक काम करिएगा, इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों तक शेयर भी कर दीजिएगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे आने वाली हर एक वीडियो को दोस्तों नोटिफिकेशन, और दोस्तों जिस वीडियो को आप देख रहे हैं थोड़ी सी क्वालिटी डाउन है तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, लेकिन दोस्तों इस वीडियो को फुल HD में कल तक हम आपके सामने पेश कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, एक एक क्वेश्चन हैंड रिटर्न होंगे। 20वां क्वेश्चन, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख की गई समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में किस पर आधारित है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा व्यवहारवादी सिद्धांत। ठीक है ना। 21 नंबर क्वेश्चन, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो दोस्तों देखिए, अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार करने के लिए नए तरीके ढूंढने चाहिए। 22वां क्वेश्चन दोस्तों, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को तैयार नहीं करना चाहिए। ठीक है ना। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, 23 नंबर, पठन वैफल्य बच्चों में प्राथमिक लक्षण क्या होता है? दोस्तों इसका आंसर होगा धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता। फिर दोस्तों 24 नंबर क्वेश्चन, संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे के हैं क्या है? स्वतंत्र है। एक दूसरे से मतलब दोस्तों पूछा गया था कि संवेग और संज्ञान एक दूसरे से स्वतंत्र है। फिर दोस्तों 25 नंबर क्वेश्चन, संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से अनुबंधन द्वारा अर्जित है। फिर दोस्तों 26 नंबर प्रश्न, अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? तो इसका आंसर होगा दोस्तों प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों के इन सिद्धांतों को चुनौती देनी चाहिए। फिर 27 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा बच्चों के अनुभव को प्रमुखता देना। फिर दोस्तों 28 नंबर क्वेश्चन पर बात करने के संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है ये बताना है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा अधिगम आवृत्तीय संबंधों के द्वारा व्यवहारों का अनुबंधन है। फिर 29 नंबर क्वेश्चन, विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने के क्या परिणाम है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह एक प्रभावशाली तरीका है। फिर दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन फिलहाल इस वीडियो का नहीं है, इस पार्ट का है कि बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना एवं दंड का प्रयोग करने से क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा यह बच्चों को प्रदर्शन आधारित लक्ष्यों के बजाय निपुणता पर ध्यान देने के लिए प्रोत्साहित करेगा। तो दोस्तों पहले 30 क्वेश्चन हो चुके हैं, तो आप बता सकते हैं कि 30 में से आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो दोस्तों ये अभी ऑफिशियल आंसर की नहीं, ये अभी अनऑफिशियल है। तो दोस्तों जैसे ऑफिशियल आंसर की आएगी यकीन मानिए सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप देखो एक क्वेश्चन आया था पेपर में कि 3 ब्रांड ABC, ठीक है दोस्तों, पेन क्रमशः 10, 12 और 24 पैकेटों, ठीक है दोस्तों 10, 12 और 24 की पैकेटों की संख्या थी। दोस्तों बोला गया था यदि एक दुकानदार ने तीनों पेन को समान संख्या में खरीदता है तो दोस्तों उसके द्वारा खरीदे जाने वाले पैकेटों की न्यूनतम संख्या क्या होगी। देखिए 10, 12, 24, तो इसकी न्यूनतम संख्या निकालने के लिए सबसे अच्छा तरीका था कि तीनों का हम एलसीएम ले लें। 10, 12 और 24 का एलसीएम कितना हो जाएगा दोस्तों आपका 120 हो जाएगा। अब भाग करके देख लेते हैं दोस्तों कितनी बार जाएगा, 10 में 120, ये 12 बार चला जाएगा, 12 से करेंगे तो 10 बार जाएगा, 24 पंजे 120, मतलब 12, 10 और 5। ऐसा कोई विकल्प दोस्तों दिख रहा है जिसमें तीनों दिख रहे हो? तो दोस्तों यह विकल्प में आप यहाँ देख रहे होंगे सेकंड वाला 12, ठीक है दोस्तों कौन सा था हमारा सीरियल से दोस्तों हमें इसका अंतर करना था, तो हम चलिए सीरियल से अंतर देखेंगे। तो क्या दोस्तों 12, 10 और 5, तो सही आंसर दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, आप विकल्प नंबर चौथा देख रहे होंगे दोस्तों, तो यहाँ पर दे रखा है आपका ए 12, बी 10, सी 5, ठीक है, ये आपका सही आंसर होगा 12, 10, 5। तो ये आपका दोस्तों थोड़ा क्रम भी आपको देखना पड़ेगा। आप एक विकल्प इसमें सभी में आपको दोस्तों यही दिख रहा होगा कि 10, 5, 12 या कुछ भी, लेकिन दोस्तों इसमें आपको क्रम को भी ध्यान देना होगा। जो बच्चों ने पहले बोला होगा कि नहीं ए 12 लेगा, बी 10 और सी 5, वो बच्चे ही सही होंगे यहाँ पर। फिर एक क्वेश्चन दोस्तों था आपका 32 नंबर कि एक वर्ग की भुजा 4 सेंटीमीटर है और इसे काटकर 4 बराबर वर्गों में विभाजित किया गया है, प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? तो दोस्तों इसको कैसे करेंगे, देखिए इसको सिंपल सा क्वेश्चन करने का तरीका था, बहुत ही आसान प्रश्न था। जैसे आपने ये वर्ग था आपके सामने, ठीक है, इसको दोस्तों 4 सेंटीमीटर वर्ग की आपकी भुजा थी, ठीक है, 4 इधर भी, 4 इधर, 4 इधर और 4 इधर।
तो दोस्तों इसे काट कर आप 4 बराबर भागों में विभाजित किया गया। मतलब दोस्तों काट कैसे देंगे, एक बीच ऐसी डंडी खींच दीजिए, इधर से काट दीजिए दोस्तों, 4 भागों में बट गया। टोटल दोस्तों इसकी पूरी लंबाई कितनी थी, 4 थी। जब कट गया दोस्तों यहाँ की लंबाई कितनी बची, 2 बची। तो दोस्तों एक भुजा का स्क्वायर कर देंगे तो बस यही क्या बोला गया, प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। तो दोस्तों 2 का स्क्वायर कर देंगे तो 2 का स्क्वायर कितना आता है हमारा, 4 आता है। तो बस 2 का स्क्वायर मतलब 4 आ गया। तो बस पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा, 4 सेंटीमीटर स्क्वायर। आसान सा क्वेश्चन था ना। तो काफी बच्चे इसमें डाउट्स में थे कि यार भुजा अगर 4 दे रखी तो क्या इसको हम 1/4 कर सकते हैं। अगर 1/4 कर देंगे तो 4/4 आ जाएगा, जिसके हिसाब से 1 सेंटीमीटर स्क्वायर आना चाहिए। तो दोस्तों फिलहाल आप इसको समझ जाइए, अगर आपने इस फिगर को देखा होगा तो आप समझ गए होंगे। देखिए 4 भागों में बढ़ गया है, ठीक है, 4 छोटे वर्ग में बटा है, बटा एक नहीं बताइए आप ही लोग खुद ही, बट गया ना। तो दोस्तों पूरी लंबाई 4 थी तो आधी लंबाई कितनी होगी, 2 होगी। तो 2 का स्क्वायर 4। और एक चीज और याद रखना है कि हम इसको सेटिस्फाइड कैसे करें। अगर बड़े एक वर्ग की भुजा की जो दे रखा है 4 सेंटीमीटर, तो 4 का स्क्वायर दोस्तों हम करेंगे तो हमारा आएगा 16 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब जो जो भी क्षेत्रफल आएगा। तो दोस्तों लेकिन जब हम 2 2 का स्क्वायर करके जोड़ेंगे 4 बार तो भी 16 आ रहा है, ये भी ध्यान में रखना है। अगर दोस्तों अगर आपने 4/4 करके अगर 1 निकाले तो इसका जिसका क्षेत्रफल है 4 बराबर भागों में जोड़ेंगे तो 1 + 1 + 1 जोड़ेंगे तो 4 ही आएगा, तो वो आंसर सेटिस्फाइड भी नहीं होगा, ये ध्यान में रखना था आपको। उसके बाद दोस्तों हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं, ये दोस्तों आपको बताना कुछ ऐसा। तो दोस्तों इसमें सही हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर होगा दोस्तों कि सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती हैं। तो दोस्तों ये कथन आपका सही नहीं है, तो यही वाला विकल्प सही होगा, क्योंकि सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती हैं, ऐसा दोस्तों नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि देखिए आपका 2 क्या है, ये आपकी एक अभाज्य संख्या, 2 पता क्या है कि आपकी अभाज्य संख्या है, लेकिन दोस्तों ये विषम थोड़ी नहीं, ये तो सम संख्या भी है ना। तो बस यही से गलत होता है ये वाला क्वेश्चन। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन हम देखेंगे जल्दी से, जो भी आया था 34 ईयर्स में, वह संख्या जो 1 और 10 दोनों से सम्मिलित तक सभी संख्याओं से विभाज्य होगी, इसका आंसर दोस्तों देखिए 2520 होगा। ये क्वेश्चन हमने BTC DElEd में भी आपको बताया है कि ऐसे क्वेश्चन कभी कभी पेपर में आते हैं। अब दोस्तों इसको जैसे भाग करके देखेंगे, 1 से भाग चला जाएगा, 2 से कट जाएगा, समझ रहे, 3 से 3 8 24, 3 चौके 12 कट गया दोस्तों, 4 से काटेंगे 4 6 24, 4 3 12, 5 से कट जाएगा दोस्तों 0 लास्ट में, क्योंकि 6 चौके 24, 6 दूनी 12, 6 से कट गया, 7 त्रिक 21, ठीक है, 4 10 7 6 42, 7 से कट जाएगा दोस्तों, 8 से काटेंगे, 8 त्रिक 24, 1 2 8 1 8, 4 0 8 45, 8 से कट गया, 9 से काटेंगे दोस्तों, 9 दूनी 18, 7 2 9 8 72, और दोस्तों 10 से कट जाएगा। तो ये हमें आंसर बताना था। तो जो हमारी वीडियो BTC में DElEd में देखा होगा वो बच्चे इसको आसानी से कर लिए होंगे। तो ये क्वेश्चन तो बिल्कुल रट्टा वाला था, और दोस्तों किसी भी को भी अगर आप काट के देखें तो सब कटेगा नहीं, ठीक है ना, बस ये बताना था। उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों था कि आवश्यक के पास दोस्तों 5 और 10 रुपए के सिक्के हैं, यदि उसके पास दोस्तों सिक्कों की कुल संख्या 25 है और उसके पास 160 रुपए का धन है, तो उसके पास दोस्तों 5 और 10 के सिक्कों की संख्या बतानी थी कितनी होगी। दोस्तों कुल धन आपके पास कितना है, 160 रुपए है, ठीक है, आपके पास सिक्कों की संख्या 5 और 10 रुपए के सिक्के ही है सिर्फ, ठीक है ना, और सिक्कों की दोस्तों टोटल संख्या आपके पास 25 है। तो इसमें दोस्तों आप एक आंसर देख रहे होंगे कि आपको आंसर टोटल सिक्के दोस्तों 25 थे। तो आपके सामने आप विकल्प से दोस्तों इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर सकते थे। देखिए पहला वाला विकल्प दोस्तों क्या दे रखा था आपका 18 और 7। जी हाँ, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। कैसे, 18 गुणे 5, 18 पचे 90, 10 गुणे 7 70 हो गया, 90 प्लस 70 दोस्तों कर देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 160 रुपये आ जाएगा। दोस्तों हमें यही बताना था यार आंसर कैसे आएगा 160। ठीक है दोस्तों, तो कुछ क्वेश्चन आप देखते ही आप इसको टिक कर सकते थे, इसमें दिमाग नहीं लगाना था, आसान से क्वेश्चन आए थे। तो अगर दोस्तों 10 गुणे 5 करेंगे तो 50 रुपये बनेगा, तो ये तो, और 15 गुणे दोस्तों कितना करना पड़ेगा हमें 10 करना पड़ेगा, 15 धाम में 150, ये तो बिल्कुल ही खत्म हो जाता है। दोस्तों तीसरा वाला विकल्प 10 गुणे 10 करेंगे 100 रुपये बन जाएगा, 15 पचे 75, ये भी बेकार है। और चौथा विकल्प दोस्तों था 20 पंजे 100, 10 पचे 50, तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा सही आंसर था 18 और 7, 18 और 7 सिक्के वाला सही है, क्योंकि दोस्तों देखिए जोड़ने पर सभी 25 आ रहा था, 15 10 25 10 15, तो ये सब अच्छा क्वेश्चन था वैसे फिलहाल। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों मान ज्ञात करना था। तो दोस्तों देखिए 21 भागे 7 था, 21 भागे 7 का मतलब पहले भाग कर लेंगे हम लोग, तो सिंपल था भाग करने पर कितना आएगा 7 त्रिक 21, -3 यहाँ आ जाएगा। और तो दोस्तों इसका फिलहाल आंसर देखते हैं, सॉल्व करके देखते हैं कितना आता है। तो हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या लिखा था 17.5 गुणे का 3, फिर दोस्तों माइनस का था 3 गुणे 12.5। ठीक है, चलिए गुणा करके दोस्तों देखते हैं, 3 पचे 15 हो जाएगा, 3 दूनी 6 1 7 हो जाएगा, 3 एकम 3 हो जाएगा। ठीक है, माइनस का यहाँ पर 3 लिखा ही है। और दोस्तों यहाँ गुणा करके देखते हैं, 3 पचे 15 हो जाएगा, 3 सत्ते 21, 1 22, 3 एकम 3 2 5, एक अंक पर दशमलव। तो क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर बीच में माइनस का चिन्ह था, इसको जरा जोड़ लेते हैं माइनस माइनस, तो ये हो जाएगा दोस्तों जोड़ने पर हो जाएगा 37 3 हो जाएगा 40.5, माइनस का दोस्तों 52.5, इसको घटा लेना है दोस्तों और कुछ नहीं, 5 में से 5 गया 0, और फिर बचेगा यहाँ पर 2 आ जाएगा दोस्तों, 5 में से 4 का ये 12। तो अब हमें दोस्तों देखना है कि 12 विकल्प में है या नहीं। जी हाँ दोस्तों, विकल्प नंबर सेकंड आप देख रहे होंगे यहाँ पर 12 दे रखा है, तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, दूसरा वाला। तो दोस्तों 37 नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा कि एक बाग के वृक्षों में नीम के वृक्षों की संख्या 1/6 भाग है। तो दोस्तों मतलब बाग में जितने भी वृक्ष होंगे तो उसका 1/6 आपका नीम है, आधे वृक्ष दोस्तों आपके अशोक के हैं, शेष दोस्तों आपके यूकेलिप्टस के हैं। यदि नीम के वृक्षों की संख्या 5 है तो बाग में यूकेलिप्टस के कितने वृक्ष होंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर दिया गया है कि नीम के वृक्षों की संख्या 1/6 भाग है, मतलब यदि नीम की संख्या 5 है तो दोस्तों टोटल कितना हो जाएगा, 6 गुणे 5 करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारा 30। तो दोस्तों जो 30 है ये हमारे टोटल वृक्ष है, जिसमें से दोस्तों आपको बोला गया पेपर में कि 1/2 मतलब आधे वृक्ष दोस्तों आपको अशोक के हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आधे वृक्ष आपके अशोक के मतलब इस 15 वृक्ष आपके अशोक के प्लस 5 आपके नीम के, तो दोस्तों बचेगा कितना, x मान लेते हैं दोस्तों बराबर 30 हो जाएगा, तो x का मान दोस्तों हमारा यहाँ पर आ जाएगा 10। ठीक है, या दोस्तों इसको आप ऐसे निकाल सकते थे 2/6 गुणे 30 कर देंगे तो 6 पंजे 30, 5 दूनी 10, तो दोस्तों आपका टोटल आ जाएगा यूकेलिप्टस के पेड़ जो होंगे वो 10 होंगे। आसान तो क्वेश्चन था।
उसके बाद दोस्तों एक हमारा अगला क्वेश्चन आया कि एक रेलगाड़ी दिल्ली से दोस्तों 29 अगस्त 2019 को 16:30 पर चलती है और अपने गंतव्य स्थान पर 31 अगस्त को 8:45 पर पहुंची, तो इसमें यात्रा में कुल कितना समय लगा। देखिए दोस्तों जब ये चली थी दोस्तों 29 अगस्त को चल रही थी, 29 तारीख को 16:30 पर, ठीक है ना। तो दोस्तों जब ये 30 तारीख को 16:30 होंगे तो दोस्तों कितना समय बीत चुका होगा बताइए जरा, 24 घंटे आपके बीत चुके होंगे, तो मतलब 24 जोड़ लेंगे। उसके बाद दोस्तों 31 अगस्त को, ठीक है, ये सुबह पहुंच रही है 8:45, तो दोस्तों सुबह भी 4:30 बजे होंगे, सुबह भी 4:30 बजे होंगे, तो दोस्तों मतलब 12 घंटे और बीत चुके हैं, मतलब 36 घंटे बीत चुके हैं। अगर दोस्तों 8 बजे पहुंच रहे हैं ना अपने गंतव्य स्थान पर, तो 8 4 12 होता है। तो दोस्तों अगर इसमें 4 घंटे और हम लोग जोड़ देंगे, कितना जोड़ेंगे दोस्तों हम लोग इसमें 4 घंटे 15 मिनट, तो दोस्तों ये बन जाएगा 36 4 40, 40 घंटे 15 मिनट, ठीक है ना, यही आंसर होगा। तो पहला वाला विकल्प दोस्तों ये कौन सा इसमें विकल्प ये वाला, चौथा वाला विकल्प देखिए 40 घंटे 15 मिनट, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो आसान था क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से किसमें लंबाई घटते हुए क्रम में व्यवस्थित है, मतलब घटते क्रम में, मतलब सबसे पहले हमें सबसे बड़ी लंबाई लिखनी है। तो सबसे बड़ी लंबाई दोस्तों आप जरा देखिए, ये मिलीमीटर में mm में, तो भाई ये तो छोटा हो गया, डेसीमीटर छोटा हो गया। देखिए 8 मीटर सबसे बड़ी लंबाई आपकी यहाँ मीटर में दे रखा था, कुछ देखना ही नहीं है क्योंकि दोस्तों हमें घटते हुए क्रम में बताना था, तो मतलब जो सबसे पहली लंबाई होगी वो सबसे बड़ी होगी, उसके बाद ही लंबाई घटेगी। तो बस तीसरा वाला विकल्प 8 मीटर, फिर 80 डेसीमीटर, फिर दोस्तों जो भी रहा 8 500 मिलीमीटर सेंटीमीटर रहा होगा, फिर मिलीमीटर में होगा, ये आंसर हो गया। फिर एक क्वेश्चन दोस्तों, एक 180 लंबी मीटर तार को एक आयत तार को दोस्तों क्या था उसको जोड़कर आयत बना दिया, तो उसकी चौड़ाई दोस्तों 30 सेंटीमीटर आई। 180 मीटर दोस्तों तार को आपने जो भी मोड़ा वोड़ा, ठीक है दोस्तों देखिए जब 180 मीटर तार को आपने ऐसे ऐसे मोड़ा होगा ना, तो ये आपका एक परिमाप रहा होगा, जिसके दोस्तों हमें चौड़ाई बोल दी गई कि हमारा 30 सेंटीमीटर है, तो इसकी लंबाई क्या होगी हमें नहीं पता। देखिए आयत का परिमाप का फार्मूला होता है 2 प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर दोस्तों होता है परिमाप। परिमाप आपका दिया था 180 मीटर, 2 दोस्तों और चौड़ाई दोस्तों आपको दिया गया था 30, तो लंबाई को हमने L मान लेता, चौड़ाई की जगह 30 रख देंगे, बराबर हो जाएगा आपका 180। तो दोस्तों 2 गुणे 30 करेंगे हो जाएगा 60 और यहाँ हो जाएगा 2L plus का 60 बराबर आपका 180। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों यहाँ से L का मान कैसे निकाल लेंगे, 2L बराबर हो जाएगा 180 माइनस का 60। तो दोस्तों यहाँ से L बराबर हो जाएगा, घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 120 आ जाएगा, घटाने पर 120 आएगा, बटे में दोस्तों 2 नीचे चला जाएगा तो काट लेंगे 6 आएगा 0, तो लंबाई दोस्तों आ जाएगी आपकी 60 मीटर, ठीक है ना। तो इसका विकल्प नंबर बी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अच्छा क्वेश्चन आया था पेपर में, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों इस प्रश्न को भी कोई बच्चा गलत नहीं किया होगा। अब दोस्तों देखिए ये जो पेडागॉजी वाले क्वेश्चन थोड़ा सा दिख नहीं रहे हैं तो हम आपको बाद में बता देंगे, फिलहाल अभी जो करने वाले क्वेश्चन तो उनको हम बता दे रहे हैं।
ठीक है ना। तो कहाँ गया अगला क्वेश्चन हमारा, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, देखिए पेडागॉजी काफ़ी क्वेश्चन आए थे। तो दोस्तों पहले मैं वो देख ले रहा कि जो क्वेश्चन आपने सॉल्व किया होगा और उसमें आपने गलती की होगी उनको देखते हैं। तो कहाँ गया, एक दोस्तों ये वाला क्वेश्चन भी आपने देखा होगा कोई पेंसिल वेंसिल थी तो उसको क्या होगा, तो दोस्तों इसमें हो जाएगा तुलनात्मक जमा, क्योंकि दोस्तों 6 पेंसिल थी ना, तो मनीष के पास उससे 2 अधिक है तो भाई 2 अधिक है तो भाई जमा हुआ, तो इसमें आपने दिमाग लगाया होगा। उसके बाद दोस्तों हमारा क्वेश्चन कहाँ गया, बचा है कि नहीं कुछ देखते हैं। हाँ ये एक अच्छा क्वेश्चन आया था दोस्तों कि भाई कोई बाजार में ये सब सूची वूची दी गई थी, टमाटर 1 किलो का दाम इतना है, ये सब ये सब। देखिए दोस्तों बोला क्या था, जो संजय ने जो खरीदा था बस उसको निकाल लीजिए। संजय ने आधा किलो टमाटर खरीदा था, 1 किलो का दाम 40 था, तो आधा किलो का हो जाएगा 20 रुपये। और आधा किलो गाजर उसने खरीदा दोस्तों, तो फिर दोस्तों उसमें देखिए क्वेश्चन में दे रखा था आपका 1 किलो आलू, तो दोस्तों यहाँ पर आपका आलू का 2 किलो का दाम 25 रुपए, तो 1 किलो का दाम कितना हो जाएगा 12.5 हो जाएगा, ठीक है ना। फिर दोस्तों उसके बाद बोला गया था कि 250 ग्राम मिर्च, तो दोस्तों आपको पता है कि 100 ग्राम मिर्च का दाम आपका दे रखा है, 100 ग्राम का दाम कितना दे रखा है यहाँ पर 10 रुपये दे रखा है, ठीक है ना। तो 1 किलो का दाम दोस्तों कितना हो जाएगा आपको पता है, 1 किलो का दाम हो जाएगा आपका 100 रुपये, 1 kg का दाम। तो दोस्तों 250 ग्राम का कितना हो जाएगा 25 रुपये, तो यहाँ पर 25 और जोड़ दीजिए आप लोग। उसके बाद दोस्तों क्या दिया गया है, तो मतलब 25 रुपये हो जाएगा दोस्तों 250 ग्राम का दाम। उसके बाद आपका क्वेश्चन में बोला गया था 6 नींबू खरीदे। देखिए दोस्तों नींबू का यहाँ पर आपका नग में दे रखा है, नग का मतलब इधर देख लीजिए पीसेस, वो ज़्यादा बेटर होगा। तो दोस्तों 4 नींबू की कीमत आपकी 10 रुपये है, 4 नींबू की कीमत 10 रुपये है, तो एक नींबू की कीमत कितनी हो जाएगी 10/4 हो जाएगी, सिंपल सी बात है। या दोस्तों इसको आप बोल दे 2 दूनी 4, 2 पंजे 10, या 2.5 रुपये हो जाएगी एक नींबू की कीमत। तो दोस्तों यहाँ पर बोला गया 6 नींबू उसने खरीदा था, ठीक है ना। तो 6 नींबू का मतलब है 2.5 गुणे 6 कर देंगे तो कितना हो जाएगा 25 अंगा 150, या 6 पंजे 30, 6 दूनी 12, 3 15, मतलब 15 रुपये का उसने भाई नींबू खरीद लिया। और तो बस दोस्तों हो गया इतना, इसको जोड़ लीजिए कितना रुपये हुआ जरा देखते हैं। 25 और 15 दोस्तों कितना हो गया 40, 40 20 60 हो गया, 60 10 70 2 72, मतलब उसने 72.5 रुपये का सामान खरीदा, 200 रुपये का नोट दिया, घटा लेंगे 200 में से तो कितना आ जाएगा दोस्तों जरा देखते हैं। 72.5, 10 में से 5 गया 5, फिर दोस्तों यहाँ बचा 9, 9 में से 2 गया 7, फिर दोस्तों यहाँ पर बचेगा आपका 9, 9 में से 7 गया 2, फिर यहाँ 1, 127.5। दोस्तों जरा रुकिए, एक चीज हम लोग ने यहाँ छोड़ दिया कि उसने 1 किलो दोस्तों उसने क्या लिया था, आधा किलो उसने गाजर भी खरीदा था, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ गाजर का आपका 250 ग्राम का दोस्तों यहाँ पर मूल्य दे रखा था आपका 20 रुपए, तो आधा किलो गाजर का मूल्य कितना हो जाएगा दोस्तों दाम, इसका डबल हो जाएगा, मतलब 40 रुपए। तो एक काम दोस्तों और हम लोग करेंगे, इसमें दोस्तों 40 और घटा देंगे, 127.5 में 40 और घटा देंगे तो दोस्तों हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा 5 आ जाएगा, 7 में से 7 ही बचेगा यहाँ पर, ठीक है ना। फिर दोस्तों 12 में से 4 गया 8, तो 87.5।
ठीक है दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा हमारा 87.50 का कह दीजिए। तो सही आंसर हमारा विकल्प नंबर 2 है यहाँ पर, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन था। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा ब्लर हो रहा था इसलिए हमने उसको देखा भी नहीं, ठीक है ना। तो ये अच्छा क्वेश्चन था। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि मैं एक दो अंकों की संख्या हूँ, ठीक है। दहाई का स्थान पर अंक, इकाई के स्थान का अंक क्रमिक अभाज्य संख्या है, ठीक है दोस्तों। अंकों का योग दोस्तों 3 और 4 का गुणज होना चाहिए। अब दोस्तों सिंपल है, कुछ दिमाग मत लगाओ। अंकों का योग 3 और 4 का गुणज हो, 5 7 200 कितना होता है, 12 होता है। 3 से 12 कटेगा, 4 से भी कटेगा, 3 2 5 होता है, कटेगा, 3 4 से नहीं कटेगा, ये भी नहीं कटेगा, ये भी नहीं कटेगा। पहला वाला विकल्प सही है, दिमाग ही नहीं लगाना तो कुछ आसान था क्वेश्चन था। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है, एक रेलवे स्टेशन पर कार पार्किंग की दर दोस्तों ये सब दी गई है। 2 घंटे के दोस्तों आपको कितना रुपये, 50, ये सब दे रखा है। राजू ने अपनी कार दोस्तों सुबह 7 AM पर पार्क किया दोस्तों, और उसी दिन दोस्तों वो लेने गया शाम को 4:30 बजे। तो दोस्तों उसे कितने रुपए देने पड़े? देखिए सुबह 7 बजे से लेकर शाम के 4:30 बजे तक कितना समय दोस्तों वहाँ रखा है ये बताइए। 7 5 12, 12 होता है तो 12 बजे तक 5 घंटे हो जाएंगे दोस्तों, और 12 से 1 में 6 घंटे हो जाएंगे, 1 से 4 और 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, मतलब 9 9.5 घंटे दोस्तों उसने लगभग पार्किंग वहां पर रखी। तो दोस्तों जरा देखिए कि 8 से लेकर 12 घंटे तक दोस्तों पार्किंग का जो समय देना था पैसा वो 150 रुपये देना था। बस बीच में आ रहा तो 150 को टिक कर दीजिए, 150 रुपये देना होगा, बात खत्म। अगला प्रश्न दोस्तों आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। आरोही क्रम दोस्तों क्या होता है आपका, एक बढ़ता हुआ क्रम होता है, मतलब पहले छोटी संख्या फिर बड़ी फिर उससे बड़ी फिर बड़ी बड़ी बड़ी, ठीक है ना। तो सबसे छोटी संख्या दोस्तों यहाँ पर दिख रही होगी 0.77। फिर दोस्तों आपको दिख रही होगी, यहाँ थोड़ा दोस्तों क्वेश्चन भी नहीं दिख रहा है, ठीक है, 7.007, ये वाली बड़ी हो जाएगी दोस्तों। फिर हो जाएगा आपका उससे बड़ी दोस्तों कौन सी हो जाएगी आपकी 7.7, ये तो दोस्तों काफी बड़ी हो जाएगी संख्या, तो 7 दशमलव दोस्तों हो जाएगा। इसके बाद 7 पहले 0.77 था आपका, 7 ये था। फिर दोस्तों जरा ये देखना है कि 7 के बाद दोस्तों आपका 0 कहाँ लग रहा है, तो दोस्तों आपका था 7.07, ठीक है ना। फिर दोस्तों 3 संख्या हो गई। फिर दोस्तों चौथी संख्या कौन सी हो जाएगी बड़ी आपकी 7.70, फिर हो जाएगा दोस्तों 7.707। तो आपको दोस्तों बताना कौन सा था कि आपको तृतीय स्थान पर कौन सी होगी। दोस्तों देखिए तृतीय स्थान पर सिंपल सी ये बात है 7.07 ही होगी, तो विकल्प नंबर तीसरा वाला यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है 7.07। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, एक 5 अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक 8 है और इकाई के अंक का स्थान दोस्तों दहाई के अंक का 1/4 भाग है। दहाई का 8 है दोस्तों, चलिए लिख देते हैं, 8 का 1/4 भाग हो जाएगा, 4 से भाग करेंगे तो 2 आ जाएगा, ये हो गया। फिर दोस्तों 1000, फिर उसके बाद दोस्तों चलिए दोस्तों क्वेश्चन अलग जगह हम देखते हैं कि क्या दे रखा है। फिर दोस्तों बोला गया कि जो हजारवां अंक है दोस्तों वो आपका 0 दे रखा है, ठीक है। क्वेश्चन में बोला गया जो हजारवां अंक है वो 0 है। सौवें के स्थान पर दोस्तों अंक इकाई के स्थान का 2 गुना, इकाई का दोस्तों 2 है तो इसका 2 गुना क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 100वां स्थान हो गया, ठीक है।
और 10,000वें स्थान का अंक इकाई के स्थान का 3 गुना है। 10,000 इकाई का स्थान 2 है, 2 का 3 गुना दोस्तों कितना हो जाएगा 6, तो 60482। कौन सा विकल्प है दोस्तों? चौथा वाला विकल्प 60482। मतलब कुछ नहीं करना, विकल्प को तो देखना ही नहीं है, आप खुद ही बना सकते हैं। देखिए फिर से बता दे रहे हैं, बोला गया एक 5 अंकों की संख्या में दहाई के स्थान का अंक 8 है, ठीक है, खुद बोल रहा है, सुनते जाइए आप लोग। दहाई के स्थान का अंक 8 था, इकाई के स्थान का अंक दहाई के स्थान के अंक का 1/4, इकाई का स्थान दोस्तों 1 इसका 1/4, 4 से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा 2, इकाई का स्थान 2 आ गया। फिर दोस्तों बोला गया हजार के स्थान का अंक 0 है, खुद ही बोला हजारवां दोस्तों जो होगा 0 हो जाएगा। अभी यहाँ पर सैकड़ा वाला स्थान छूट रहा है। सौवें के स्थान का अंक इकाई के स्थान का 2 गुना, इकाई का दोस्तों 2 का 2 गुना 4 हो जाएगा यहाँ पर। फिर 10,000वें स्थान का अंक दोस्तों इकाई के स्थान का 3 गुना, ठीक है, बस 2 का 3 गुना कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा, बस ये हो गया आंसर। तो दोस्तों हमारी मैथ सीरीज यहाँ पर खत्म हो। तो दोस्तों तीसरा पार्ट क्या रहा आपका, इन्वायरमेंट स्टडी या पर्यावरण अध्ययन। तो दोस्तों 61 नंबर क्वेश्चन वही आता है कि कोई व्यक्ति 29 नवंबर 2019 को एक कहीं से निकल जाता है, तो दोस्तों इसका जो फाइनल सही आंसर आएगा वो कितना आएगा आपका 53 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों 62 नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में कौन अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कर्णम मलेश्वरी। 63 नंबर दोस्तों क्वेश्चन क्या रहा कि नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है, तो दोस्तों देखिए गाजर, चुकंदर, मूली ये सब अंदर पाए जाते हैं ना, तो ये सब जड़ों का है, ठीक है ना, बच्चे ने काफी गलती की है। 64 नंबर क्वेश्चन दोस्तों क्या है, रेगिस्तान ओक नामक एक पेड़ है जो पाया जाता है दोस्तों, इसका आंसर होगा आपका कहाँ पाया जाता है आपका ऑस्ट्रेलिया में। 65 नंबर दोस्तों क्वेश्चन क्या है, निपेथीन यह एक पौधा है जो शिकार करता है, ये सब दे रखा है, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा जो उसमें आपने विकल्प लगा होगा ए, बी और सी, ठीक है दोस्तों, ए, बी और सी। तो दोस्तों जैसे ए में क्या रहेगा, यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, भारत में मेघालय में पाया जाता है, और दोस्तों बी वाला ये वाला खाली दोस्तों ये वाला आंसर होगा, ये छोटे मोटे कीटोड़ खींचने के लिए ये सब, ठीक है, ये वाला नहीं होगा। आपका सही आंसर क्या होगा आपका ए, बी और सी, दोस्तों इसको ध्यान में रखना है। 66 नंबर दोस्तों क्वेश्चन क्या रहा कि भारत की आजादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस डांडी के समुद्र तट पर अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है, दोस्तों इसका आंसर होगा आपका गुजरात। 67 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, उच्च ज्वर या तेज बुखार के साथ कपकपी जिसका उपचार सिकोना पेड़ की छाल से किया जाता है दोस्तों वह है क्या होगा दोस्तों, वो आपका होगा आंसर मलेरिया, ठीक है ना। 68 नंबर दोस्तों किसी डॉक्टर, ये सब दोस्तों दिशा विशा वाला क्वेश्चन रीजनिंग का है, इसका सही आंसर आएगा आपका उत्तर पश्चिम, दोस्तों याद रखना क्या होगा उत्तर पश्चिम, ठीक है। फिर दोस्तों 69 नंबर क्वेश्चन, चिराव नाच कहाँ के लोग करते हैं दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपका मिजोरम। 70 नंबर क्वेश्चन, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक। फिर दोस्तों 71 से आपका पेडागोजी ये सब क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं। तो दोस्तों चलिए 72 नंबर क्वेश्चन सीधे देखते हैं। देखिए बच्चे ने जो टिक किया उसका हम बता दे रहे हैं, फिलहाल इसने टिक किया था एनसीएफ 2005 में अवलोकन वर्गीकरण ये सब वाला।
ठीक दोस्तों, फिर 73, तो ये अनऑफिशियल है, ठीक है ना दोस्तों। तो उसके बाद 72 नंबर क्वेश्चन क्या रहा हमारा, उसको देखते हैं। पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं 3 और 5 एक विशेष क्षेत्र है दोस्तों जो संकलित करता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाए पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। 73 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन संदर्भ में सही है? तो दोस्तों 1 और 2 कक्षाओं के लिए भाषा गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। ठीक है दोस्तों, फिर 74 नंबर क्वेश्चन क्या है, पर्यावरण को बच्चों को पर्यावरण सिखाने के लिए, ठीक है दोस्तों, अध्ययन सिखाने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है, वह इंगित करता है दोस्तों पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद दोस्तों देखिए जो क्वेश्चन आ रहा है उसके चलिए स्किप करते हैं कुछ क्वेश्चन को, इसको हम थोड़ी देर में दोस्तों आपको ऑफिशियल आंसर दे देंगे। अब दोस्तों हम लोग शुरू करेंगे हिंदी को। ठीक है दोस्तों, इसके बाद 88 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति गर्दन आगे पीछे करती है? दोस्तों यहाँ पे एक आंसर हो रहा है मैना। तो दोस्तों देखिए अब तुरंत हम लोग हिंदी को डिस्कस करते हैं। हिंदी के बाद दोस्तों जो भी आपका रहेगा उसको हम देखेंगे, ठीक है ना। तो इसका जो दोस्तों जो क्वेश्चन हम यहाँ पर स्किप कर रहे हैं अभी क्योंकि ये ऑफिशियल आंसर नहीं मिल पाए, तो थोड़ी देर में दोस्तों हम आपको अगली वीडियो के माध्यम से इसको अपडेट कर देंगे। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ से अब देखेंगे हिंदी को। अब दोस्तों बात करेंगे आपके हिंदी के उस सब्जेक्ट्स को लेकर हिंदी में कैसे क्वेश्चन आए थे। सबसे पहले बोला गया दोस्तों 91 से लेकर 99 तक नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों को सबसे उपयुक्त उत्तर आपको बताना है। तो 91 नंबर क्वेश्चन क्या रहा, अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की जरूरत है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका कला प्रवृत्ति पर। 92 नंबर क्वेश्चन, अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास आदि विषय दोस्तों क्या है आपके, ये आपके हैं तर्क प्रधान। 93 नंबर क्वेश्चन दोस्तों क्या आया था पेपर में कि ज्ञान विधान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण समाज में विभाजन हो रहा है। 94 नंबर क्वेश्चन, किशोरावस्था तार्किकता की प्रधानता और भाव के अभाव में का रास्ता अपना रही दोस्तों, किसका रास्ता, पतन का। 95 नंबर क्वेश्चन, इसमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है? तो अभिव्यक्ति। फिर 96 नंबर दोस्तों क्वेश्चन, आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है, वाक्य में निपात है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा भी, ठीक है ना, भी। तो 96 तक दोस्तों हो गया। उसके बाद दोस्तों हम लोग 97 क्वेश्चन देखेंगे, विकसित शब्द में प्रत्यय है कौन सा दोस्तों है, इत। अनुच्छेद के आधार पर कहा जा सकता है कि आधुनिक शिक्षा का नतीजा क्या है, दुखद है दोस्तों। 99 नंबर क्वेश्चन, आधुनिक शिक्षा में किस विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है? दोस्तों इसका आंसर होगा आपका विज्ञान को। फिर अब 100 नंबर दोस्तों हम लोग क्वेश्चन देखने से पहले क्या लिखा, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों को उत्तर आपको देना है। 100 से लेकर 105 आप इसको पढ़े होंगे। उसके बाद दोस्तों 100 नंबर क्वेश्चन, हिम किरीट का आशय दोस्तों होगा बर्फ का मुकुट। 100 हो गया। 101 नगपति का विग्रह और समास होगा। देखिए दोस्तों नरगो, ठीक है, नगो पर्वतों का पति या तत्पुरुष समास। 102 नंबर, किस पंक्ति में कहा गया है कि हिमालय की ज्वालाओं का ढेर है? दोस्तों देखिए थोड़ा क्वेश्चन सही नहीं दिख रहा है, तो इसका आंसर होगा पौरुष के पूंजीपति ज्वाल। 103 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, जिसे जीता ना जा सके उसको अजेय कहते हैं, सबको पता है। 104 नंबर, निस्मिन शब्द में कौन सी संधि? तो दोस्तों हो जाएगा आपका दीर्घ संधि। 105 नंबर, हिमालय को बतीवर कहकर संबोधित कहा गया क्योंकि दोस्तों इसमें समाधि में लीन है। फिर दोस्तों 105 के बाद आता है आपका 106 नंबर क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य दोस्तों क्या होता है? उसके भाषा प्रयोग की क्षमता का आकलन करना। ठीक है दोस्तों। फिर 107 नंबर, इनमें से कौन सा भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा आपका श्रुतलेख। फिर 108 नंबर दोस्तों क्वेश्चन, आकलन की प्रक्रिया में केवल बच्चे की क्षमताओं का आकलन नहीं होता बल्कि शिक्षक की शिक्षण प्रक्रिया का भी आकलन होता है। यह विचार दोस्तों क्या है आपका पूर्णतः सही है। ठीक है ना। अब दोस्तों देखेंगे 109 नंबर क्वेश्चन क्या है कि रीमा ने तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली बच्चों से दोस्तों भाषा क्षमता, भाषा निष्पादन संबंधी, ठीक है दोस्तों, क्रमिक प्रगति का ब्यौरा उसके अभिभावकों को दिया। रीमा ने दोस्तों किसके आधार पर, ये पोर्टफोलियो के आधार पर दोस्तों ये जानकारी दी है। 110 नंबर क्वेश्चन, पहली कक्षा में दोस्तों भी लिखना के अंतर्गत आता है। दोस्तों क्या होगा? अक्षर बनाना भी लिखना के अंतर्गत आता है। पहली कक्षा में दोस्तों बच्चों कहाँ कुछ कर पाते हैं। उसके बाद दोस्तों 111 नंबर क्वेश्चन क्या है, प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है अनुमान लगाना। जी हाँ दोस्तों, मतलब सोचना ना, जैसे नहीं कहा जाता कि सोचिए आपका कैरियर क्या होगा, आप लोग बड़े हो जाते हैं तो आप सोचते होंगे ना कि यार 110 नंबर आने सोचना पड़ेगा यार कि नंबर हमारे कहाँ कम हो रहे हैं, तो वही बात हो गई। भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? ठीक है दोस्तों, मतलब भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबोधित दोस्तों इसका आंसर होगा पियाजे। 112 के बाद 113 नंबर, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने के भाषा में भाषा संबंधी का कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण? तो दोस्तों इसका आंसर होगा बाल साहित्य। 114 नंबर क्वेश्चन, बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह बात है दोस्तों क्या आपका विचारणीय है। 115 नंबर क्वेश्चन, बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी सभ्यता संस्कृति का अभिन्न अंग, मतलब पहले सभ्यता फिर संस्कृति। 116 नंबर क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तक में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता विकास में सहायक हैं। 117 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, पांचवी कक्षा में, ठीक है दोस्तों, मुहानी पौधे की आंखें दोनों आदि शब्द लिखती है। आप सुहानी से लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? वह अनुनासिक चिन्ह के नियम का अति सामान्यीकरण करती है। ठीक है दोस्तों। फिर 118 नंबर क्वेश्चन, विद्यालय में भाषा शिक्षण के लिए कोई कार्यक्रम शुरू करते समय सबसे महत्वपूर्ण है बच्चे की सहज भाषाई क्षमता की पहचानना। ठीक है दोस्तों। फिर 119 नंबर क्वेश्चन, कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो 2-3 भाषाओं को और बोलने की क्षमता लैस होते हैं। क्या होता है दोस्तों? भाषाओं को पढ़ने और बोलने की क्षमता में, ठीक है ना, रटने या समझने की बात नहीं हो रही यहाँ। 120 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी अवधारणाओं को सीखना और उसकी विषय वस्तु को सीखना, ठीक है ना, अवधारणाओं और विषय वस्तु। तो दोस्तों आज हमने देखे 120 क्वेश्चन, 150 में दोस्तों देखिए अभी बच रहा है आपका संस्कृत या इंग्लिश। तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि हम किसकी वीडियो बनाएं दोस्तों, तो हम सबसे पहले आपके लिए बना देंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर होता है क्या, लैंग्वेज 2 में काफी बच्चे अलग अलग लिए रहते हैं। तो हमने सोचा यार जो आप कहेंगे जिसकी डिमांड्स होगी, देखिए चैनल आपके लिए चलता है, तो जो आप कहेंगे दोस्तों वो बनेगा। तो बस आपके कमेंट का दोस्तों हम इंतजार कर रहे हैं, बस आप लोग कमेंट करिए और बताइए। तो दोस्तों आप बता सकते हैं कि आपके 120 में से यहाँ फिलहाल कितने नंबर आ रहे हैं, तो कमेंट करिए दोस्तों। और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। तो दोस्तों फिर से बताएंगे ये अनऑफिशियल है, इसमें काफी प्रकार के दोस्तों चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है ना। फिर मिलते हैं, स्टे कनेक्टेड।